नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात करेंगे एक फिल्म के बारे में, नाम है रौतू का राज। सीधे OTT पे रिलीज हुई है, Zee5 पर आप इसको देख सकते हैं। डायरेक्टर हैं आनंद सुरपुर। दोस्तों रिव्यू की शुरुआत करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे कि यदि आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ही कर लीजिएगा, क्योंकि वेब सीरीज़ और मूवीज़ के रिव्यू के साथ साथ आपको यहाँ मिलती है OTT की दुनिया की हर जानकारी। और इस फिल्म की कहानी है उत्तराखंड के एक छोटे से कस्बे रौतू की, जहां अपराध न के बराबर है और यही है एक ब्लाइंड स्कूल। और एक दिन उस स्कूल की वार्डन की लाश उनके कमरे में मिलती है। इंस्पेक्टर दीपक नेगी जो कि स्थानीय थाना प्रभारी हैं, वो आते हैं और उनको ये लगता है कि ये हत्या का मामला हो सकता है। कुछ चीज़ें उनको संदिग्ध लगती हैं और अपने स्तर पर फिर वो जांच को आगे बढ़ाते हैं। जैसे जैसे जांच आगे बढ़ती है कुछ नई चीज़ें सामने आती है और आखिर में जाकर के इस हत्याकांड की गुत्थी सुलझती है। तो ये तो कहानी है इस फिल्म की। लेकिन दोस्तों इस फिल्म को देख करके आप बिल्कुल ही समझ सकते हैं कि ये जो फिल्म है एक बेमन से जैसे तैसे करके बना दी गई हुई फिल्म है। इसमें कहानी कोई ज़ोरदार नहीं है, ना कोई डायरेक्शन आपको ऐसा दिखता है, राइटिंग भी कमज़ोर दिखती है। मैं अपनी बात करूं अगर तो 3 रातों में मैंने इस फिल्म को देख करके कंप्लीट किया। वजह ये कि जब भी मैं इस फिल्म को देखने बैठता था मुझे नींद आ जाती थी और मैं सो जाता था। तो आप समझ सकते हैं कि ये फिल्म किस स्तर की है और किस पेस की है। यहाँ ये जो इन्वेस्टिगेशन वाला पार्ट है वो ठीक रखने की कोशिश की गई है कि जैसा होता है कि भाई आप जांच कर रहे हैं, एक नई बात सामने आई, फिर दूसरी बात सामने आई, तो ये सब रखा गया है। लेकिन ये इतना स्लो पेस्ड है और इतना कहिए कि अपनी सुविधा के अनुसार से कर लिया गया है कि इसको देखने में बिल्कुल ही मज़ा नहीं आता। कोई थ्रिल का एलिमेंट यहाँ है नहीं और यहाँ सस्पेंस बिल्कुल आखिर में खोला गया है। तो सस्पेंस को कैरी तो उन्होंने ठीक से किया, लेकिन जब ये राज खुलता है तो होना तो ये चाहिए कि जो दर्शक हैं वो चौंक जाएं, उनको लगे कि अचानक ये क्या हो गया है। लेकिन जब ये राज खुलता है तो फिर आती है हंसी। इतने बचकाने ढंग से और इतने सपाट तरीके से इस सस्पेंस को खोला गया है कि आप समझ ही नहीं पाते कि ये हो क्या रहा है। मतलब हम किस तरह की एक कहानी देख रहे हैं और किस तरह का उसका अंजाम हो रहा है। हालांकि जब ये राज खुलता है उसके बाद कुछ क्लैरिफिकेशंस भी आते हैं और वो भी इतने ही वाहियात हैं। और दोस्तों यहाँ बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो बिल्कुल एकदम सिर के ऊपर से चली जाती हैं। हालांकि एक दृश्य ऐसा है, मैं बहुत तो नहीं बता सकता यहाँ, लेकिन आप जब देखिएगा तो देखिएगा कि भाई एक ब्लाइंड जो लड़का है वो क्या-क्या कारनामे कर सकता है, मतलब आप सोच के हैरान रह सकते हैं। तो दोस्तों ये फिल्म कहीं से भी आकर्षित नहीं करती, बांधती नहीं है, कोई ऐसा थ्रिल नहीं है, सस्पेंस भी कोई दमदार नहीं है। और इस फिल्म में है Nawazuddin Siddiqui, इस फिल्म में है राजेश कुमार, दूसरे भी कलाकार आपको दिखते हैं। तो कलाकार तो अच्छे रखे हैं, लेकिन जब न कहानी में कोई दम है, न राइटिंग ऐसी है, तो आप कलाकारों से क्या उम्मीद कर सकते हैं। और दोस्तों तकनीकी तौर पे अगर देखा जाए तो ऐसा भी कुछ खास नहीं है। हालांकि यहाँ उत्तराखंड के शहरों में शूटिंग की गई है, तो पहाड़ के देखना और पहाड़ के शहरों को देखना हो सकता है कि आपको थोड़ा सा अच्छा लगे। तो दो घंटे के करीब ये फिल्म है और मैं तो कहूँगा कि अगर आपको अनिद्रा की समस्या हो रही है, आप सोच रहे हैं कि कोई स्लीपिंग पिल वगैरह लूँ, तब तो आप इस फिल्म को देखिए, देखते ही नींद आएगी, ये एकदम गारंटी है। अगर आपको एंटरटेनमेंट चाहिए, अगर आपको कोई अच्छी फिल्म देखनी है, तो इस फिल्म से दूरी बना के रहना ही बेहतर है। और दोस्तों मैंने तो दो घंटे अपने बर्बाद कर ही लिए हैं, लेकिन मुझे कहीं से भी कुछ इस, इतना खास इसमें लगा नहीं और इसीलिए जो मेरी रेटिंग है वो है पाँच में से केवल 1.5 यानी डेढ़ की। तो दोस्तों आज बस इतनी ही बात। आपको ये रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा, और आपने अगर ये फिल्म देखी है तो भी मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। धन्यवाद।